शिट सत्रे के दूसरे दिन बेव विपक्ष ने विदान सभा में हंगामा करते वे आक्रमक्ता दिखाई बे मुस्लम बारिज से किसानों को हे नुकसान के लिए 25,000 मौँचा मिले ऐसी मांग को लेकर जोर्दार आक्रमक्या जसके बाद विदान सभा कल तक स्ताकित की गई और विपक्ष के कुछ विधायक में हाता पाई हुए जिनमेशिव सिना के नितिन देश मुख बाशपा के हरिश पीपली ये दोनों विधायक आपस में ही बिढ़ गए विदायक डॉक्टर संचे रायमुल करने तो सामना का बैनर अपनी और खेचा सभा अर्थेक्ष नाना पटोले बार बार विपक्ष से शांत होनी को कहने लगी साथी बैनर के साथ प्रदर्शन करने वालों पर कारिवाय करने की बात भी कही लेकिन विपक्ष का हंगा मात जारी रहा इसले विपक्ष सभा अर्थेक्ष नाना पटोले ले हंगामी की वज मुख्य मंत्री उद्धोजी ठाकरे याननी अवकाली पाउस ग्रस्त शेतकर्यानना 25,000 रुपए हेक्टरी देने आत यतील आशा प्रकारची घोष्टना केली होती त्यांच्या घोष्टनेची आठवणामी करूंदिली करण काल पुरोणी मागने आल्या त्या पुरोणी मागन्यान मदे शेतकर्यान चा तुन्दाला पाना पुस्नेचा काम या सरकारणी केल आणी केवल 17,000 रुपए ची पुरोणी मागनी ये आवकाली हेक्टниц yapmışका शेतकर्यानकर्ता काल limitाला पाउस ग्रंदली आणि मड़ून आमी आज आक्रमक्तेना ही बाजु मांडून धरली आणि सरकारला योड़ा सांगितला कि नुक्तस निवडून आला हाथ लगे शेतकर्याचा विश्वास घात करू नका तुमी जे आश्वासन दिला है ते आश्वासन त्या डिकानी पुरुण करा खरतर जया वही आमचा कालजी वहव सरकार होता त्या च वही आमी कैबिनेट मने 10,000 कोटी रुपेयाला मान्यता दिली होती त्या नंतर सरकार आमचा नवता तेचा मले आमी त्या संद्रबातले जियार काडू शकलो नाई आज सभागुरु आमदे जयन पाटिल साहे बसे मनाले कि आमी 100,000 कोटी रुपेय दिली है खर मन्जे या ठिकानी त्या नी जी घोटना के लिए त्या गोटनेचा अजर विचार केला 33,000,000,000 हेक्तर जमीन मन्जे 23,000 कोटी रुपेय किमान ये त्यानी दैला पाईजे होते साले पास 100,000 कोटी केव त्या डिकानी दिली है त्यामे 55,000 रुपेय हेक्तरी नी 34,000,000 कोटी रुपे कजी रेनार फ्यामी तन्ना विचारला है दूसर या ठिकानी आता केंद्र सरकार कडे सग्ल्या गोट्टी टाकनाचा प्रेत्न अत्यांत केविल वाणा प्रेत्न या ठिकानी सरकार चा वतिन जाला केंद्र सरकार चे नाम स्थरले है आमचे इपाथ वर्षे सरकार होत त्या नाम प्रमाणेच केंद्र सरकार नी पैशे दिले है खरा है कि त्या पुर्वीचा आगाणी सरकार प्यक्षा जास्त पैशा हा माक्चा पाथ वर्षात मोधी सरकार न दिला पंटेचे नियमाणी निकष ठरलेत माजा सवाल हा माननीय मुख्यमंत्रियान कि मा या ठिकानी आज जेननी उत्तर दिला ते जयन पाटलाना है तुम्हे घोशना करताना स्वताचा जिवावर केली होती कि केंद्र सरकार्चा जिवावर केली होती यचा रिखिल उत्तर तुम्हे दिला पाईजे त्या मले आपला अपयश लपोण्या करता केंद्र सरकार्चा नाव घेन हे योग्यन आया आमी रिखिल जेमाई मदत केली आमी सांगितल केंद्रातली मदत येल तर येल पड़ आमी आमचा भरोशावर मदत करू आणी दर वेस जेवडे वेला अड़्चनित शेत करी आला त्या शेत करी आला आमी राज्जाचा भरोशावर मदत केली त्या मले या ठिकाडी आमची मागणी आहे पंच्चुए सजार रुपए हेक्टरी तुमची भूमिका होती तुमी घोष्णा केली होती तुमी एकत्री ताला तुमी कमन मिनियों प्रोग्राम त्यार केला पुना तुमी त्याडिकाडी कमन मिनियों प्रोग्राम मदे अवकाडी ग्रस्त शेत कराणना मदत करू मड़ूं चांगितला पड़ पईशे दिलेले नाही त्या मुले ही अक्षर्षा हा विश्वास घाता है शेतकर्यांचा सोबत या सरकारने विश्वास घाताची मालीका या ठिकाणी सुरू के लिया है येचा दिक्कार मड़ून आज सभागुरू आमरे विरोधी पक्षाने आक्रमक्तेन या डिकाणी हामुद्धा लाउन दरला दिवस बरा करता सभागुरू या डिकाणी तवकूप जाला है पड़ यात्म आज विशेश्ता जैन पठलांच जे उत्तर आलो त्यात्म आता या पुड़े पैसा मिर्णार नाही हेस पष्ट जाला है शेत करेंचा विश्वास घात जाला है हेस पष्ट जाला है आज सभागुरू हमें हमने मांग की थी कि सनमानिय मुख्यमंत्री उद्धो ठाकरे जी ने ये गोशना की थी कि बेमोसम जो बरसात हुई उसमें जिन किसानों का नुक्सान हुआ उनको 25,000 रुपया हेक्तरी मुआवजा वो देंगे लेकिन कल जब सप्लिमेंटरी डिमांड्स आई उसमें केवल वहाँ पर 7,500 करोड रुपया उन्होंने रखा 25,000 रुपया हेक्तरी अगर देना है 23,000 करोड रुपय देने चाहिए आज उन्होंने ये स्पष्ट कर दिया कि हम 25,000 करोड से ज़्यादा पैसा नहीं देने वाले एक प्रकार से किसानों का विश्वास घात उन्होंने किया है और ये करते करते अभी केंदर सरकार से पैसे आएंगे तो देंगे इस प्रकार की जो बात की है ये तो बड़ा विश्वास घात है क्योंकि जब आपने किसानों को अश्वासन दिया था तो केंदर सरकार के भरो से नहीं राज्ज सरकार के भरोसे अश्वासन दिल्या था केंदर सरकार तो जो मदद करने वो करती है पिछले पात सालों में भी उन्होंने की है उनके नियमों के अनुसारों मदद आती है निकिन पिछले पात सालों में हमने कभी भी केंदर सरकार की मदद का, वहाँ पर हमने रहा नहीं देखी, राज्य सरकार की और से हमेशा हमने पैसा दिया, इसलिए जिस प्रकार से यह सरकार चल रही है, पहले ही चरण में इस सरकार ने महाराष्टर के किसानों का विश्वास है और इसी मुद्दे को हमने हमारे विधानसभा में आज पूर्जोर पद्दती से उठाया और विधानसभा आज नहीं चल पाई आज दिन भर के निवस्त अगित हुई